दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से पाक जिहादियों ने घाटी में खूब दबाकर उपद्रव मचा रखा है। इसी उपद्रव को मचाने की सजा आज इनको अच्छे से मिल भी चुकी है और हमारे चार जवानों के बदले आज पाक फौज के सात जवानों को ठोक दिया गया है। दरअसल पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान की तरफ से लगातार घाटी में अपने जिहादियों को भेजा जा रहा है। कल ही हमारी सेना की तरफ से पाकिस्तान के इन दो जिहादियों को पकड़ लिया गया है और सबसे ज्यादा हैरान करने वाली बात तो यह है कि इन जिहादियों के पास से चाइना में बने हथियार बरामद हुए हैं और ये हथियार इन जिहादियों को पाकिस्तान की आईएसआई की तरफ से मुहैया कराए जाते हैं और इन्हीं हथियारों की वजह से परसों ही हमारी सेना के चार जवान शहीद हो गए हैं। लेकिन हमारी सेना तो अब तक इन जिहादियों को ठोक ही रही थी, लेकिन आज BLA यानी कि बलूच लिबरेशन आर्मी की तरफ से पाकिस्तान की सेना के ऊपर एक जोरदार हमला किया गया है और इस हमले में पाकिस्तान की सेना के सात जवान मारे जा चुके हैं। ये तो पाकिस्तान की फौज की तरफ से क्लेम किया गया है। एक्चुअल में ये आंकड़ा 14 से 15 का बताया जा रहा है। इस हमले की जिम्मेदारी बलूच लिबरेशन आर्मी ने ली है। बलूच लिबरेशन आर्मी का कहना है कि इस हमले को हमने ही पाकिस्तान की सेना के ऊपर किया है, जिससे आज ये बात साबित हो जाती है कि जिन पाक जिहादियों के दम पर पाकिस्तान भारतीय जवानों को निशाना बनाने की कोशिश कर रहा था, आज वही जिहादी पाकिस्तान की सेना को ठोकने में लगे हुए हैं। और अब पाकिस्तान की ये टेंशनें बिल्कुल भी खत्म नहीं होने वाली हैं, क्योंकि इनकी ठुकाई अब तीन तरफ से शुरू हो चुकी है। एक तरफ तो भारतीय सेना लगातार पाकिस्तान के जिहादियों को चुन चुन कर ठोकने में लगी हुई है, वहीं पर दूसरी तरफ बलूच लिबरेशन आर्मी की तरफ से हर हफ्ते पाकिस्तान के जवानों को ठोका जा रहा है। बलूच लिबरेशन आर्मी की तरफ से हर हफ्ते ही पाकिस्तान के 8 से 10 जवानों को मार दिया जाता है। तीसरी तरफ इनको तालिबान बॉर्डर पर ठोकने में लगा हुआ है और इसी तालिबान के दम पर पाकिस्तान भारतीय सेना के ऊपर हमले कराना चाहता था, लेकिन अब इन्हीं तालिबान के लड़ाकों ने पाकिस्तान के बॉर्डर पर पाकिस्तान की सेना को ठोकना शुरू कर दिया है, जिससे अब पाकिस्तान की सेना को तीन तरफ से मार पड़ रही है। इसी को बोलते हैं जैसी करनी वैसी भरनी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या पाकिस्तान की सेना के साथ ये सब सही हुआ, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a.